जय भारत। दोस्तों, आपकी भरोसेमंद चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, ये वैकेंसी निकली हुई है B E M L limited, जो कि भारत सरकार का एक उपक्रम है, जैसे B S N L, L I C, इसी प्रकार से B E M L limited जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अंडरटेकिंग है। इसके अंदर वैकेंसी निकली हुई है जिसमें senior technical staff, junior technical staff की वैकेंसी है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हैं। इसके अंतर्गत आर्मर्ड व्हीकल्स जो वैकेंसी है, इसमें अलग-अलग क्वालिफिकेशन के हिसाब से अलग-अलग वैकेंसी है। आपसे नम्र निवेदन है कि वीडियो के अंत तक बने रहें। मैं आपको हर वैकेंसी की विस्तृत रूप से जानकारी दूंगा। इसके अंदर क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, जे सी ओ, एन सी ओ जो ई एम ई के हैं या किसी अदर के हैं, कौन-कौन से लोकेशन में कहां-कहां पर ये जॉब पा सकते हैं, इसके अंतर्गत पूरा डिटेल दिया जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हो, सारी जानकारी मैं आपको विस्तृत से बताने वाला हूं। दोस्तों, आपसे एक नम्र निवेदन है कि वीडियो अपने तक सीमित ना रखें। हमारे बहुत से भाई ऐसे हैं जिन तक ये जानकारी नहीं पहुंच पाती है, जिस कारण वो इन इस प्रकार की वैकेंसियों से वंचित रह जाते हैं। उन तक ये सूचना जरूर शेयर करें। साथ ही मेरी बात आपको अच्छी लगे तो शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, डिफेंस सर्विस इनिशियल पोजीशन का नाम है। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो डिप्लोमा या आईटीआई या आर्मी ऑटो इंजीनियरिंग कोर्स जिन्होंने किया हो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस के नाम पर जेसीओ, एनसीओ जो कि ईएमई के हैं या अदर इससे रिलेटेड हैं, जो कि आर्मी ब्रांच के हैं, जिन्होंने कम से कम पंद्रह साल सेना में जॉब की है एज ए टेक्निकल या फिर इलेक्ट्रिकल बीबिकल, उनका एक्सपीरियंस है बीईएमएल या एचएमबी गाड़ियों का। उनकी उम्र पचास साल से कम होनी चाहिए, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी है नॉर्थर्न रीजनल में जम्मू के अंतर्गत, वेस्टर्न रीजन अहमदाबाद के अंतर्गत और साउथ रीजन में बेंगलोर के अंतर्गत। तो आप अपनी इच्छा अनुसार जहां जिस लोकेशन में चाहते हैं वहां अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दूसरी है, दूसरा पद है डिफेंस सर्विस इलेक्ट्रिकल का।
जो कि साउथ रीजन हैदराबाद के अंदर है। इसके अंदर भी जो मांगा गया है वो diploma ITI army auto engineering course किया हो या इलेक्ट्रिकल डिसिप्लिन जो भी आपके पास है कर सकते हैं। इसके लिए जेसीओ, एनसीओ, ईएमई या अदर के जो बी व्हीकल के हैं वो करते हैं। एक्सपीरियंस होना चाहिए इसमें रिपेयरिंग करने का बी ई एम एल या एच एम बी व्हीकल का या टेन बाई टेन या बारह बाई बारह व्हीकल का। मैक्सिमम एज पचास साल है। साउथ रीजन हैदराबाद के अंदर वैकेंसी है ये। अगला पद है डिफेंस सर्विस मैकेनिकल ऑटोमोबाइल्स। इसके लिए जो मांगा गया है उसमें डिप्लोमा आईटीआई या आर्मी ऑटो इंजीनियरिंग कोर्स या इसके समकक्ष जो भी है, कोई भी जेसीओआर जिनकी उम्र सीमा पचास साल से कम है और पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है वो कर सकते हैं। ये है नॉर्थर्न रीजन जम्मू में, दिल्ली में, लेह में, वेस्टर्न रीजन के अंदर उदयपुर में, पुणे में और ईस्टर्न के अंतर्गत गुवाहाटी और पलक्कड़ के अंदर है। साथ ही कुछ वैकेंसी और हैं जो कि ये हैं मैकेनिकल ऑटो मोबाइल के लिए। क्वालिफिकेशन सेम है, डिप्लोमा आईटीआई या आर्मी ऑटो इंजीनियरिंग कोर्स या इसके समकक्ष। इसमें भी एक्सर्विसमैन वो जेसीओ एनसीओ मांगे गए हैं जो कि ईएमई के हैं, ऐसे संबंधित हैं। ये पद हैं साउथर्न रीजन के अंदर में कोलार में, गोल्ड फील्ड केजीएफ में, नॉर्थर्न में रीजन दिल्ली के अंतर्गत। उसके बाद नॉर्थर्न रीजन दिल्ली में और भी पद हैं जो कि इलेक्ट्रिकल ऑटोमोबाइल के हैं। इनके लिए भी मांगा, इसमें जो एक्सपीरियंस मांगा गया है जैसे कि जो टैंक होते हैं पर T ninety, T seventy two या बी एम पी या ए आर बी, उनका काम आना चाहिए आपको। या जे सी ओ एन सी ओ जो उनकी उम्र पचास साल से कम हो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको रिपेयरिंग करने का भी व्हीकल गाड़ियों का। साथ ही डिफेंस सर्विस मैकेनिकल में जो डिप्लोमा आईटीआई कर रखे हैं, जो रिटायर्ड हैं, इनको जनरेटर सेट आना चाहिए, क्रेन और हाइड्रोलिक सिस्टम, ये चीज़ें आपको आती हैं तो आप इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। रीजन है नॉर्थन दिल्ली, ईस्टर्न में रीजन में तेजपुर। इसके अलावा इलेक्ट्रिक सर्विस, इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको LCD system, radar, component, PCB, उनके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको एक्सपीरियंस है तो आप ये जॉब कर सकते हैं। जितने भी इक्विपमेंट हैं वो डिफेंस के इक्विपमेंट हैं। ऑलरेडी जो हमारे ईएमई के भाई बहन हैं, भाई हैं, जेसीओ साहब और एनसीओ जी, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। या फिर उस फील्ड में जो काम किए हुए हैं बहुत से लोग हैं, उनको इन चीज़ों के बारे में एक्सपीरियंस है, वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए जो रिक्वायरमेंट मांगी गई है वो उसके अंदर ये मांगा गया है, आप देख सकते हो। गुड कम्युनिकेशन स्किल आना चाहिए, focus on customer based service, ability of respond, ability of work of minimum supervision, continuous learning ability for new technology and standard. तो इस प्रकार से इसमें चीज़ मांगी गई है। टेक्निकल जॉब है आपका, ऑलरेडी जहाँ पे कर चुके हो वही सारा काम रहेगा। इसके अंतर्गत इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल्स की वैकेंसी है। जो जो काम आपको आता है वो आप उसी हिसाब से कर सकते हैं। इसके अंतर्गत जो पेमेंट दी गई है जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए बत्तीस हज़ार रुपये और सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए चालीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी दी जाएगी। साथ ही इसके अंतर्गत सिलेक्शन प्रोसेस जो होना है वो आपका सिलेक्शन जो प्रोसेस होना है वो आपका कंपनी डिसाइड करेगी, जो कि आपका ऑनलाइन इंटरव्यू के माध्यम से होगा। इसके लिए एज क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस जो दिया गया है वो 31 अक्टूबर 2022 तक फुलफिल होना चाहिए। साथ ही ये जो आपको एप्लीकेशन भेजनी है, ये एप्लीकेशन आपको DGR के माध्यम से भेजनी होगी। अगर आपकी एप्लीकेशन इनकम्प्लीट होगी तो ये रिजेक्ट कर दी जाएगी। इसलिए अपनी पूरी क्वालिफिकेशन के साथ और सब कुछ सही भर के आपको भेजना होगा। पूरी जो टर्म्स एंड कंडीशन दी गई हैं वो आपको फुलफिल करने होंगे। ये केवल भारत के नागरिक जो हमारे भूतपूर्व सैनिक हैं वही अप्लाई कर सकते हैं और बाकी अन्य लोगों के लिए अप्लाई करने के लिए कोई इसमें ऑप्शन नहीं है। दोस्तों, मैं आपको ये डिटेल दिखा देता हूँ जो कि क्लियर मेंशन किया गया है। इसके अंतर्गत जो इसकी लास्ट डेट है वो 14 नवंबर तक है। 14 नवंबर से पहले पहले आप ये भेज सकते हो।
साथ ही यहाँ पर क्लियर मेंशन किया है, there is no need to need for E S M apply again who have already applied, यानी कि अगर आपने पहले इसके लिए अप्लाई कर रखा है तो आपको दोबारा से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये वैकेंसी है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है, परमानेंट वैकेंसी नहीं है। तो आप अप्लाई कर रहे हैं तो ये चीज़ पहले ध्यान रखें। दोस्तों, अपना रिज्यूम आप मेल आईडी से भी मेल कर सकते हैं। मेल करने के लिए जो मेल आईडी है D G R D G E M P at the rate D E S W dot G O V dot in, यहाँ पर भी आप मेल कर सकते हैं। याद रखें, अपना रिज्यूम एक्सेल फॉर्मेट के अंदर ही शेयर करें। P D F, scan image, mobile photo, Word की फाइल एक्सेप्ट नहीं की जाएंगी। दोस्तों, ये थी इस वैकेंसी से संबंधित जानकारी। ऐसी ही वैकेंसी की जानकारी हम आप तक लेके आते हैं। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि वीडियो अपने तक सीमित न रखें, हमारे बहुत से भाई परेशान रहते हैं, उनकी हेल्प ज़रूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। थैंक यू दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।